नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, पीएम मोदी की फ्रांस यात्रा से ठीक पहले पनडुब्बी बनाने वाली फ्रांस की बड़ी कंपनी नेवल ग्रुप ने भारत के project 75i से हाथ खींच लिया है और फ्रांसीसी मीडिया ने नेवल ग्रुप के हवाले से जानकारी दी है कि पिछले साल जुलाई में भारत के रक्षा मंत्रालय ने नौसेना के लिए छह पनडुब्बी बनाने का आर्डर जारी किया था और इसे project 75 इंडिया नाम दिया गया था और इस प्रोजेक्ट की कुल कीमत करीब तिरालीस हजार करोड़ है। और आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 मई को तीन दिवसीय दौरे पर फ्रांस, जर्मनी और डेनमार्क जा रहे हैं। P75i project के लिए दुनिया भर की पांच बड़ी कंपनियों को आरएफपी यानी कि रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल भेजा गया था और इन पांच कंपनियों को भारत की दो कंपनियों एमडीएल और एलएनटी में से किसी एक को चुनकर भारत में ही इन छह सबमरीनों का निर्माण करना था। और ये पांच कंपनियां थी फ्रांस की नेवल ग्रुप, डीसीएनएस, रूस की रोसोबोरन एक्सपोर्ट, जर्मनी की थाइसेनक्रुप और स्पेन की नोवंटिया और दक्षिण कोरिया की डेबू। अब इस प्रोजेक्ट से तीनों यूरोपीय और रूस की कंपनियों ने अपना हाथ खींच लिया है, सिर्फ दक्षिण कोरिया की एक ही मात्र डेबू कंपनी बची है। वहीं आपको बता दें कि नेवल ग्रुप ही एमडीएल के साथ मिलकर स्कॉर्पियन क्लास की छह पनडुब्बी बना रहा है। इसमें से चार कलवरी क्लास पनडुब्बी नौसेना में शामिल हो चुकी हैं, पांचवी का समुद्री ट्रायल चल रहा है और छठी वागसीर सबमरीन इसी महीने समंदर में लॉन्च की गई थी। और हिंद महासागर में चीन से मिल रही चुनौतियों के बीच पिछले साल यानी अप्रैल 2021 को रक्षा मंत्रालय ने भारतीय नौसेना के लिए छह नई स्टेल्थ पनडुब्बियों के निर्माण का रास्ता साफ कर दिया था। और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की अध्यक्षता वाली रक्षा खरीद परिषद ने स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप मॉडल के तहत project 75 इंडिया यानी कि p75i को हरी झंडी दी थी। और इसके बाद जुलाई 2021 में अब रक्षा मंत्रालय ने इस प्रोजेक्ट के तहत छह कन्वेंशनल स्टेल्थ सबमरीन के लिए आरएफपी जारी की थी और इस प्रोजेक्ट को स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप मॉडल के तहत पूरा किया जाएगा। ऐसे में रक्षा मंत्रालय ने स्वदेशी शिपयार्ड्स, मंझगांव डॉकयार्ड यानी कि एमडीएल और एलएनटी को भी ये आरएफपी जारी की थी। और ये स्वदेशी शिपयार्ड किसी विदेशी कंपनी के साथ ज्वाइंट वेंचर में ही इन छह कन्वेंशनल यानी कि डीजल इलेक्ट्रिक पनडुब्बियों का देश में ही निर्माण करने का प्रावधान था। और ये छह कन्वेंशनल पनडुब्बियां जरूर हैं, लेकिन ये एआईपी यानी कि एयर इंडिपेंडेंट प्रपल्सन सबमरीन है। और इसका फायदा ये है कि इन्हें डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन की तरह बार-बार समुद्र से बाहर निकलने की जरूरत नहीं होगी, यानी कि यह एक तरह से स्टेल्थ सबमरीन होती हैं। हालांकि अब देखने वाली बात यह होगी कि दक्षिण कोरिया की डेबू कंपनी के साथ भारत सबमरीन समझौता करता है या फिर इस आरएफपी को रद्द करके नई आरएफपी को जारी करता है। अब आप लोगों का क्या कहना है फ्रांस के इस फैसले पर, comment में जरूर बताएं और लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को दबाना ना भूलें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।